शिल्पाशेटी ने बीती रात पूरे परिवार के साथ होली का देहन का किया आयोचल इस वीडियो को देखकर बॉकला उठे लोग आए जानते हैं इसके पीछे की वचा शिल्पाशेटी अपने पूरे परिवार के साथ हर साल होली का देहन मनाती है और इस मौके पर उन्होंन अपने फैंस के साथ भी इस वीडियो को शेर किया शिल्पा शेटी को देखा जाए तो वो हर फेस्टिवल को बहुत ही जादा हर्श उल्लास के साथ एंजॉय करती है और खास तौर पर शोशल मीडिया पर उनके फोटोज को पोस्ट करती है होली 2023 के मौके पर शिल्पा शेटी शिल्पा शेटी ने भी अपनी घर के कैंपस में होली का देहन किया और इससे जुड़े सारे रिच्वल्स को फॉलो करती दिखी मानिता है कि होली का देहन लाइफ से नेगेटिविटी और बुराई को खत्म करने का त्योहार है लेकिन इस वीडियो में लोगों ने कुछ ऐ शूज करते हैं लेकिन ऐसे में इन्हें लोग शुब मानते हैं इस वीडियो में शिल्पा ने अपने घर के अंदर जो होली का देहन किया है उसमें बास नजर आ रहा है और लोग इसे लेकर उन्हें खूब ट्रोल करते हुए आ रहे हैं नजर एक यूजर ने कहा हिंदू ध याद नहीं कि हिंदू दर में बास कभी नहीं जलाया जादा है तो लोग अलग अलग तरहे के से प्रतिक्रियाये देते हुए नजर आ रहे हैं खास तोर पर बास की लकडिया जलाने की वज़ा से शिल्पा शेटी बुरी तरीके से ट्रोलर्स के निशाने पर आ गई है और इस अंचरे के विडियो काफी जादा वारिल हो रहा है शिल्पा शेटी के साथ फौलीका धहन के विडियो में उनके पूरे परिवार उनके बच्चे भी शामिल होते हुए नजर आ पहले तो शिल्पा अपनी बेटी शमीशा को गोद में लेकर ऑलीका ध्वार्स करती नहीं इसके बाद पुरे परिवार के साथ वहाँ जोड़ कर प्रात्ना करती दिखी और ऐसे में देखा जाए तो ये विडियो तो काफी वाइरल हुआ लेकिन बुरी तरीके से ट्रोल हो गई शिल्पा शेटी बांस को जलाने को लेकर अब इस पर आपके क्या है रियाक्शन हमें ब